दोस्तों, तन मन डॉट ओ आर जी पर हम आपके लिए हेल्थ, फिटनेस, लाइफस्टाइल और फैशन से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते हैं। इसी कड़ी में आज हम आपको बता रहे हैं अदरक का पानी पीने के बेमिसाल फायदों के बारे में। जब तक हम आपको इसके बारे में बताएं तब तक आप ये चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे सभी अपडेट्स आपको मिलते रहें। अदरक एक ऐसी चीज है जिसका इस्तेमाल प्राय हर घर में होता है, कहीं मसाले के तौर पर तो कहीं भोजन या पेय पदार्थों का स्वाद बढ़ाने के लिए भी इसे इस्तेमाल करते हैं। यहाँ हम बता रहे हैं सुबह के वक्त यदि आप खाली पेट में अदरक का पानी पी लें तो आपको कितने फायदे मिल सकते हैं। अदरक की खूबी, इसमें एंटीवायरल गुण होते हैं, एंटी फंगल गुण भी इसमें होते हैं। अदरक जलन रोधी भी होता है। इसमें शरीर के लिए जरूरी प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, आयरन और कैल्शियम भी पाए जाते हैं। ऐसे तैयार करें अदरक का पानी। एक कप पानी किसी बर्तन में निकाल लें। इसमें अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा डाल दें। इसे करीब पाँच मिनट तक उबाल लें, फिर इसे ठंडा करके पी जाएं। अदरक का पानी पीने से लाभ। इसे पीने से आपके शरीर के अंदर से हानिकारक तत्व यानी कि टॉक्सिन्स बाहर निकल आते हैं, जिससे कि फोड़े फुंसी आदि नहीं होते और त्वचा दमकने लगती है। अदरक का पानी पीने से आपके शरीर में भोजन को पचाने वाला द्रव, जिसे कि डाइजेस्टिव जूस कहते हैं, वो भी बढ़ जाता है, जिससे भोजन जल्दी और आसानी से पचता है। इसमें ऐसे तत्वों की मौजूदगी होती है जो कैंसर और विशेषकर कोलोन, ब्रेस्ट, प्रोस्टेट, फेफड़े, ओवेरियन, अग्नाशय और त्वचा के कैंसर से बचाव करते हैं। अदरक का पानी डायबिटीज को भी नियंत्रित करने में मददगार होता है। ये आपको भूख कम लगने देता है। इससे आप जरूरत के अनुसार ही खाना खाते हैं और वजन घटा सकते हैं। सर्दी, जुकाम और वायरल इन्फेक्शन जैसी समस्याएं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता घटने की वजह से होती है, अदरक के पानी के सेवन से दूर हो जाती है। सिर दर्द के साथ शरीर की मांसपेशियों में होने वाले दर्द को अदरक का पानी दूर कर देता है, क्योंकि ये शरीर में रक्त प्रवाह को सुचारू तरीके से चलाने में मदद करता है। अदरक के पानी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्वों और विटामिन ए व सी के कारण बाल घने और मजबूत बनते हैं। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आप किसी खास विषय पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं ताकि हम आपके लिए आपकी पसंद और जरूरत का वीडियो लेकर आ सकें। तब तक हमें सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।